हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। और फ्रेंड्स, दिन की शुरुआत एलटी ग्रेड परिणाम के साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, एलटी ग्रेड शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए आज की सबसे अच्छी खबर और खुशखबरी वाली खबर है, क्योंकि 20 दिसंबर तक विन का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, एलटी ग्रेड के परिणाम को लेकर जो इंतजार था वह आज खत्म हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 दिसंबर तक जारी हो जाएगा एलटी ग्रेड का परिणाम। तो 20 दिन के अंदर अंदर आपको आपका परिणाम मिल जाएगा, इसलिए एक वीडियो को एक शेयर और एक लाइक तो ज़रूर बनता है। और फ्रेंड्स, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे एक रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक करना और उसके साइड में एक बेल आइकन आएगा, उसको ज़रूर क्लिक करना वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। और फ्रेंड्स, उसी के साइड में ही शेयर लिखा होता है, वहाँ से वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि आज आपके लिए सबसे पहले लेकर आया है दिन की सबसे अच्छी खबर। तो फ्रेंड्स, आंसर की को लेकर भी इस न्यूज़ में कुछ अपडेट है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। प्रतियोगी छात्रों के प्रदर्शन के बाद यूपीपीएससी सचिव ने दिया आश्वासन। यूपीपीएससी पर प्रतियोगी छात्रों ने प्रदर्शन किया और सचिव ने आश्वासन दिया कि 20 दिसंबर से पहले पहले एलटी ग्रेड का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के परिणाम में देरी से नाराज प्रतियोगियों ने बुधवार को आयोग कार्यालय पर प्रदर्शन किया। युवा मंच के नेतृत्व में प्रतियोगियों के पाँच सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल ने आयोग के सचिव से वार्ता की। वार्ता के दौरान सचिव ने परीक्षार्थियों को आश्वस्त किया कि 20 दिसंबर तक एलटी ग्रेड परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो परीक्षार्थियों ने सचिव से वार्ता की तो उसमें आश्वस्त किया गया कि 20 दिसंबर तक एलटी ग्रेड का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। प्रदर्शन के दौरान युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह, राजेश सचान, विक्की खान, कुलदीप यादव और सुमन वर्मा। तो फ्रेंड्स, इन लोगों को जाता है सारा क्रेडिट आपके रिजल्ट को लेकर, क्योंकि इन लोगों ने वहाँ पर प्रदर्शन किया और वार्ता की। इस कारण आपको एक निश्चित डेट दी गई है कि 20 दिसंबर तक आपको रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपका जो सभी रिजल्ट को लेकर क्रेडिट जाता है इन लोगों को जाता है, अध्यक्ष अनिल सिंह को, राजेश सचान को, विक्की खान, कुलदीप यादव और सुमन वर्मा एवं सत्येंद्र कुमार, इनको सभी को क्रेडिट जाता है आपका परिणाम के जो आज की अच्छी खबर है। और मौजूद रहे ये सभी वहाँ पर। प्रतियोगियों का कहना है कि आंसर की जारी न करने से भी अनावश्यक विवाद बढ़ेगा। जी हाँ बिल्कुल, यदि आंसर की जारी न की गई तो इससे अनावश्यक विवाद बढ़ सकता है, ऐसे में अभ्यर्थी न्यायालय चले जाएंगे। जी हाँ बिल्कुल, एक बार यदि कोई भर्ती न्यायालय में पहुंचती है तो समझ लीजिए वो लटक गई। तो फ्रेंड्स, यदि यह भर्ती भी न्यायालय चली जाती है आंसर की जारी न करने को लेकर, तो समझ लीजिए आपका रिजल्ट में और भी देरी हो सकती है। विवादों से बचने के लिए आंसर की जारी कर परीक्षा परिणाम घोषित किया जाना चाहिए। जी हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं कि आंसर की जारी की जाए और उसके बाद ही रिजल्ट घोषित किया जाए, जिससे कि कोई भी अनावश्यक विवाद न बढ़े।
आगामी शिक्षक भर्ती में अकेडमिक मेरिट को हटाने के लिए 30 नवंबर को परीक्षा नियामक कार्यालय पर प्रदर्शन होगा। जो फ्रेंड्स आगे की शिक्षक भर्ती आने वाली है, उसमें जो अकेडमिक मेरिट होती है, उसको हटाने के लिए 30 नवंबर को भी कार्यालय पर प्रदर्शन किया जाएगा। उधर आयोग पहले सदस्य के पद रिक्त होने के कारण परिणाम घोषित नहीं कर पा रहा था, लेकिन अब नियुक्ति हो जाने के बाद कोई भी बाधा नहीं रही है तो इसलिए अब रिजल्ट जल्द से घोषित कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की अच्छी खबर लेकर आए हैं आपके लिए सबसे पहले, और 20 दिसंबर तक आपका रिजल्ट घोषित हो जाएगा। और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.